आज हम पढ़ेंगे Gulmohar इंग्लिश रीडर के चैप्टर नंबर टू को। टाइटल है मीटिंग Cezanne, यानी Cezanne से एक मुलाकात। यह कहानी है 12 साल के यानिक के बारे में, जो गर्मियों के दौरान फ्रांस की एक जगह प्रोवेंस में अपनी चाची और चाचा से मिलने जाता है। वह यहाँ के खूबसूरत ग्रामीण इलाकों को देखने के लिए एक्साइटेड है, जिसे उसने अपनी माँ की किताबों में केवल चित्रों के रूप में ही देखा है। लेकिन वह मास्टर पेंटर Cezanne की एक झलक पाने के लिए भी अधिक उत्सुक है। वह जानता है कि paint, master painter Cezanne Provence में ही आसपास रहते हैं। तो चलिए अब इस कहानी को शुरू करते हैं। लिखा है कि यानिक जल्द ही प्रोवेंस में अपने रहने का आनंद लेने लगता है। कभी-कभी वह अपने चाचा को गांव के छोटे से होटल को चलाने में भी मदद करता है। एक दिन होटल में हलचल होती है क्योंकि एक मशहूर व्यक्ति मिलने आने वाला है। अब देखिए इस पूरी कहानी को खुद नरेट कर रहा है यानिक। यानिक कहता है कि उस शाम मेरी कजिन अमंडाइन ने मुझसे कहा कि मुझे सब कुछ ठीक से करना होगा क्योंकि उनका सबसे अच्छा कस्टमर कुछ दोस्तों के साथ भोजन करने के लिए आ रहा है। उसने कहा कि वह गांव के महल में रहता है और बहुत फेमस है। जब मैंने पूछा कि वह किस लिए फेमस है तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। उसने सिर्फ यही कहा, सवाल हमेशा सवाल, तू हमेशा सवाल पूछते रहते हो, जाओ और लकड़ियाँ ले आओ। वह व्यक्ति जो भी था वह बिना ज़्यादा बालों वाला एक साधारण आदमी जैसा दिखता था। लेकिन मुझे बहुत खुशी हुई जब उस मशहूर व्यक्ति ने मेरी क्रीमी ब्रूली खाई। उस आदमी और उसके मेहमान के चले जाने के बाद हमने टेबल साफ करना शुरू कर दिया। मैंने कागज़ का टेबल क्लॉथ निकाला, उसे मोड़ा और हमेशा की तरह आग में फेंक दिया। अचानक अमंडाइन तेजी से मेरे पास दौड़ती हुई चली आई। किसी कारण से उसने चिमटा पकड़ा और जलते हुए कागज़ के टेबल क्लॉथ के बचे हुए हिस्से को बाहर निकालने की कोशिश की, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। वह फिर वह मेरी ओर मुड़ी और चिल्लाई, तुम बेवकूफ़ हो, तुम छोटे बहुत बड़े बेवकूफ़ हो। मैंने पूछा, क्या हुआ? उसने कहा, वह आदमी जो अभी अभी गया है, अगर उसे खाना पसंद आता है तो पापा के लिए टिप देने के लिए वह टेबल क्लॉथ पर चित्र बनाता है। तुमने जाकर उसे आग में फेंक दिया। वह दुनिया का सबसे फेमस पेंटर है, बेवकूफ़। यह कहकर वह रोने लगी। रेस्टोरेंट में सभी लोगों ने खाना बंद कर दिया और चुप हो गए। तभी अंकल ब्रूनो अपने खुशमिजाज स्वभाव में हमारी ओर तेजी से बढ़े और उन्होंने अमंडाइन से पूछा, क्या हुआ?
अमंडाइन रो पड़ी और कहा, यह यानिक था पापा, उसने सब कुछ टेबल क्लॉथ, ड्राइंग सब आग में फेंक दिया। अंकल ब्रूनो ने पूछा, क्या तुमने उसे इसके बारे में बताया था अमंडाइन? क्या यानिक को पता था कि वह टेबल क्लॉथ पर कुछ स्केच बनाता है और उसे हमारे लिए छोड़ देता है? अमंडाइन ने मेरी तरफ देखा। उसके गाल आंसुओं से भीगे हुए थे। मुझे लगा कि वह झूठ बोलेगी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। उसने सिर नीचा करते हुए कहा, नहीं पापा। फिर पापा ने कहा, तो फिर तुम उसे दोष नहीं तुम्हें उसे दोष नहीं देना चाहिए, है ना? किसी ऐसी चीज़ के लिए जो तुम्हारी गलती थी। अब यानिक से माफ़ी मांगो। तो उस अमंडाइन ने बुदबुदाते हुए बुदबुदाई, लेकिन उसने अपनी आंखें नहीं उठाई। अंकल ब्रूनो ने अपना हाथ मेरे कंधों पर रख दिया। उन्होंने कहा, कोई बात नहीं यानिक। उन्हें उनका क्रीमी ब्रूली खास तौर पर पसंद आया और इस ब्रूली को तुमने बनाया है ना? यह चित्र तुम्हारे लिए ही यह चित्र तुम्हारे लिए ही था वास्तव में। हमेशा सकारात्मक पक्ष को देखो। एक पल के लिए तुमने एक चित्र पकड़ा जो दुनिया के सबसे महान चित्रकार ने तुम्हारे लिए बनाया था। यह एक ऐसी चीज़ है जिसे तुम्हें कभी नहीं भूल पाओगे। बाद में जब मैं बाथरूम से बाहर आया तो मैंने अमंडाइन को उसके कमरे में रोते हुए सुना। मुझसे उसका रोना सुनना अच्छा नहीं लगा, इसलिए मैंने दरवाज़ा खटखटाया और अंदर चला गया। मैंने कहा, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मुझे माफ़ कर दो। मेरा इरादा तुम्हें परेशान करने का नहीं था। अब अब वह रोना बंद कर चुकी थी। उसने कहा, मतलब मेरी कज़िन ने कहा कि यह गल, तुम्हारी गलती नहीं थी यानिक, बस मुझे पसंद नहीं है जब पापा मुझसे नाराज़ होती हैं। वह शायद ही कभी नाराज़ होती हैं, केवल तभी मैं तभी जब मैंने बहुत कुछ बहुत बुरा किया हो। मुझे तुम्हें दोष नहीं देना चाहिए था, मुझे दुख है। फिर इतनी बात कहने के बाद वह फिर मेरी ओर देखकर मुस्कुराई। मैं पूरी रात जागता रहा। मेरा दिमाग दौड़ रहा था, मेरे दिमाग में हलचल मची हुई थी। किसी तरह मैं सब कुछ ठीक कर लूँगा और अमंडाइन को खुश कर दूँगा। जल्द ही मैंने तय कर लिया कि मुझे क्या करना है। जल्द ही मैंने तय कर लिया कि मुझे क्या करना है और कैसे करना है, यहाँ तक कि समय आने पर मैं क्या कहूँगा। अगली सुबह मैं पहाड़ियों में टहलने नहीं गया, बल्कि गांवों से होते हुए नीचे की ओर महलों की ओर चला गया। मैंने तब तक इंतज़ार किया जब तक वहाँ कोई नहीं था। मैं आसानी से गेट पर चढ़ गया और फिर पेड़ों के बीच से भागकर नीचे उतरा। वहाँ चारों तरफ से विशाल और ख़तरनाक जंगल से वह घिरा हुआ था।
वहाँ बहुत कम बाल वाला वह बूढ़ा आदमी था जो होटल में आया था। यानी ये बात कर रहा है Cezanne की, उस फेमस पेंटर की। वह धूप में सीढ़ी पर अकेले बैठे हुए थे और स्केच बना रहे थे। मैं जितना हो सका चुपचाप उनके पास गया, लेकिन किसी तरह मैंने उन्हें डिस्टर्ब कर दिया। उन्होंने ऊपर देखा और अपनी आँखों को सूरज से बचाते हुए कहा, हेलो यंग मैन। अब जब मैं उनके इतने करीब था तो मैं देख सकता था कि वे वास्तव में बहुत ज़्यादा बूढ़े दिख रहे थे, लेकिन उनकी आँखें एक यंग मैन की तरह थी, चमकदार, ब्राइट थी और ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी चीज़ की खोज कर रही हो। मैंने पूछा, क्या आप फेमस पेंटर मिस्टर Cezanne हैं? वह थोड़ा हैरान लग रहे थे। जब मैंने उनसे ये बात पूछी तो वह हैरान लग रहे थे, इसलिए मैंने आगे कहा कि मेरी माँ कहती है कि आप दुनिया के सबसे महान चित्रकार हैं। इस पर वह मुस्कुराए और फिर हंस पड़े और कहा कि मुझे लगता है कि तुम्हारी माँ शायद सही कहती है। तुम्हारी माँ वाकई समझदार है, लेकिन उन्होंने तुम्हें, तुम जैसे यंग लड़के को अकेले यहाँ कैसे आने दिया? फिर फिर मैंने बताया कि मैं क्यों यहाँ आया हूँ, मुझे क्या चाहिए। फिर उन्होंने अपनी बाहों को सिकोड़ कर मेरी तरफ देखा और कहा, मुझे अब तुम्हारी याद आ रही है पिछली रात की। बेशक मैं ब्रूनो के लिए एक और तस्वीर बनाऊंगा, उसे क्या पसंद आएगा? नहीं, बेहतर यही होगा कि तुम बताओ कि तुम्हें क्या पसंद आएगा। मैंने कहा, मुझे नाव पसंद है, नाव चलाना पसंद है। क्या आप नाव बना सकते हैं? उन्होंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मैं कोशिश करूँगा। उन्होंने ज़्यादा समय नहीं लगाया, वह तेज़ी से चित्र बनाते गए, एक बार भी ऊपर नहीं देखा। लेकिन काम करते हुए उन्होंने मुझसे पूछा कि मैंने बोट्स कहाँ देखी हैं, मैं पेरिस में कहाँ रहता हूँ। उन्होंने कहा कि उन्हें पेरिस बहुत पसंद है और नावों पर यात्रा करना भी पसंद है। मतलब इस तरीके से वो बातें कर रहे थे। उन्होंने अपनी स्केचबुक की सीट फाड़कर मुझे दिखाते हुए कहा, देखो आप इस, अब इस तस्वीर को देखकर क्या सोचते हो? अब तस्वीर में क्या था कि तस्वीर में था कि चार ना, नौकायान नावें, मतलब चार बोट्स समुद्र के ऊपर एक लाइट हाउस के बाहर तैरती हुई दिखाई दे रही थी, ठीक वैसे ही जैसे मैंने उन्हें ब्रिटेन में देखा था। लेकिन मैंने देखा कि उन्होंने इस पर, इस तस्वीर पर जो उन्होंने बनाई है, इस पर उन्होंने अपनी साइन पिकासो की, मतलब पिकासो के नाम पर साइन की है। तो मैंने उनसे पूछा कि मैंने सोचा था कि आपका नाम Cezanne है, कि मैंने सोचा था कि आपका नाम Cezanne है।
फिर वह मेरी तरफ देखकर मुस्कुराए। काश ऐसा होता कि मेरा नाम भी, काश मैं Cezanne होता, उन्होंने दुखी होकर कहा। फिर उन्होंने कहा, अब तुम जाओ। देखिए यहाँ पर हमें लास्ट में पता चलता है कि जो ये लड़का है, बारह साल का लड़का, ये यहाँ पर ढूँढने के लिए आया था Cezanne को, लेकिन इसकी मुलाकात फेमस पेंटर पिकासो से हो गई। पिकासो ने अपनी आइडेंटिटी नहीं बताई और बच्चे की जो चाहत थी उसको पूरा किया ड्राइंग बनाकर, और ड्राइंग बनाते वक्त उन्होंने अपनी असली साइन पिकासो कर दी और यहाँ से रिवील हुआ कि ये जो व्यक्ति थे दूसरे, ये पिकासो थे, ना कि Cezanne. तो हमारी ये कहानी यहीं पर ख़त्म होती है। होप आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आई होगी, एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर कमेंट वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। question answer मैं जल्दी ही अपलोड कर दूंगा, आपको उसका link भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।